गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हमारी लास्ट क्लास है, ये ये क्लोजिंग क्लास है, क्लास 11th है हमारी। आज हम एंशिएंट इंडिया को क्लोज डाउन करेंगे जो कि इंडिया के बारे में डील करेगी आफ्टर द हर्षा। हम TRIPARTITE STRUGGLE करेंगे और असम की हिस्ट्री को थोड़ा सा स्टडी करेंगे। कामारूप बोलते थे असम को, उसकी हिस्ट्री को थोड़ा सा स्टडी करेंगे। स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। हर्षा के बाद का पीरियड कर रहे हैं। हर्षा की जो डेथ हुई है वो मिड सेवन सेंचुरी एडी में हुई और इसके बाद दिल्ली सल्तनत बनी अराउंड ट्वेल्थ सेंचुरी। इसने 600 साल का पीरियड इसके बीच में कवर किया। हर्षा की डेथ के बाद 647 एडी में कन्नौज की जो ताकत थी ना वो खत्म हो गई। उसका जो कैपिटल सिटी वाली ताकत थी वो ऑलमोस्ट लॉस्ट हो गई। एट सेंचुरी एडी में कन्नौज दोबारा ताकतवर बना। यशोवर्मन एक रूलर आए थे उनके अंडर। जो बंगाल में विक्ट्री रही है यशोवर्मन की, ये एक काव्य लिखा गया है इसके ऊपर, गदवाहो। ये वक्तपति राजा कोर्ट पोइट होते थे यशोवर्मन के, उन्होंने लिखा है, तो उससे हमें इस हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। यशोवर्मन फेमस किंग थे, एम्बेसी इन्होंने चाइना तक भेजी है जी 731 एडी में। फेमस ड्रामेटिस्ट थे बाबा बूती, ये ऑथर रहे हुए हैं, बड़ी अच्छी बुक्स रही हैं इन्होंने, मालती मधावा, उत्तरा रामाचरिता और महावीर चरिता, ये इन्हीं की कोर्ट के मेंबर थे। यशोवर्मन के सक्सेसर्स के बारे में हमें कुछ खास पता नहीं है। तो अल्टीमेटली कन्नौज को चार रूलर्स ने रूल किया अराउंड 740 टू 810 एडी, और ये फिर मोहम्मद गोरी के हाथ में आया था अराउंड 1194 एडी। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो क्लोजिंग सेक्शन है ना, वो TRIPARTITE STRUGGLE है। TRIPARTITE STRUGGLE जो है, अगर आप कोई भी अच्छी बुक लेंगे एंशिएंट इंडिया की, तो ये एंशिएंट इंडिया का क्लोजर है और ये मेडिवल का स्टार्ट है। मेडिवल कोई भी अच्छी बुक जो स्टार्ट करेगी वो TRIPARTITE STRUGGLE से ही करेगी। और इसमें तीन डायनेस्टीज का नाम आता है। गुर्जरा प्रतिहारा से हम स्टार्ट करेंगे। जो गुर्जरा प्रतिहारास हैं, इनकी हिस्ट्री जो है ना मिस्ट्री में है। कुछ लोग मानते हैं कि ये ना सेंट्रल एशिया से आए थे और राजस्थान के एरिया में सेटल हो गए थे, बट राजस्थान का एक बार्डेक ट्रेडिशन है, उसके हिसाब से ना एक हवन हुआ था, यज्ञ हुआ था माउंट आबू में, ये वहां पैदा हुए थे। उस यज्ञ में चार क्लैन पैदा हुए। इन चार क्लैन को अग्निकुल बोलते हैं। एक तो गुर्जरा प्रतिहारास थे, फिर दूसरे चालुक्यास थे, परमारास थे और चाहमनास थे। प्रतिहारा जो है ना वर्ड, इसका लिटरल मीनिंग है डोर कीपर। तो ये ना कहते थे कि हम लक्ष्मण के वंशज हैं, लक्ष्मण हमारे पूर्वज थे। तो लक्ष्मण ने अपने भाई के लिए, रामा के लिए जो डोर कीपर का काम किया, तो ये वही राम नाम अपने साथ बड़ी रिस्पेक्ट से लगाते थे कि हम भी डोर कीपर, मतलब हम लक्ष्मण के वंशज हैं। ये वो डोर कीपर वर्ड, प्रतिहारा वर्ड अपने साथ लगाते थे। जो अर्ली हिस्ट्री है ना इस फैमिली की, वो ग्वालियर का इंस्क्रिप्शन है राजा भोज का, वो बड़े फेमस किंग रहे हैं इस डायनेस्टी के, उनके उनसे पता चलता है। आपने बड़ी बार कहानियां सुनी होंगी, कहीं राजा भोज, कहीं गंगू तेली। तो ये राजा भोज के ऊपर जो बहुत सारी लीजेंड्स लिखे गए हैं, ये इन्हीं के ऊपर लिखे गए हैं।
देखिए जी, गुर्जरा प्रतिहारास के पास ना ये गुजरात से लेके राजस्थान का और सेंट्रल इंडिया का रीजन था। दूसरी डायनेस्टी थी राष्ट्रकूटास, ये साउथ तक स्प्रेड हुए हुए थे। और तीसरे थे पालास जो बंगाल के ऊपर थे, सेंट्रल इंडिया के लिए लड़ते रहते थे और इन तीनों की लड़ाई जो है इसी को TRIPARTITE STRUGGLE बोलते हैं। ये तीनों डायनेस्टीज लेटर टेंथ सेंचुरी के क्लोज से जो है डिक्लाइन होना शुरू हो गई थी और अल्टीमेटली फिर मुगल एम्पायर या मुस्लिम एम्पायर एस्टेब्लिश हुआ इनके इनके बाद। देखिए जी, नामों में ना बहुत एक तरह से खिचड़ी बन जाती है। उस खिचड़ी को क्लियर करने के लिए मैंने ये हैंड रिटन एक पेज एंटर ऐड किया है। इससे मैं आपको लिस्ट डाउन कर दूंगा ताकि बाद में आप जब कंपेयर कर पाएं रीड करते टाइम तो आप इस पेज के साथ कंपेयर करके बड़े इजीली समझ पाएंगे। कुछ चीज़ें जो इस पेज में रिप्रेजेंट की हैं मैं उनको समझाने की कोशिश करता हूँ। जिस साइड एरो दिया गया है वो बताता है कि किसने किसको हराया है। जैसे वत्स राजा से एरो धर्मपाल की तरह दिया गया है तो धर्मपाल को डिफीट किया है वत्स राजा ने, तो ये इंडिकेटर है किसने किसको डिफीट किया है। ठीक है जी, तीन डायनेस्टीज हैं, गुर्जरा प्रतिहारास, पालास और राष्ट्रकूटास। गुर्जरा प्रतिहारास को एस्टेब्लिश किया नागाभट्टा वन ने, फिर उसके बाद राजा आए वत्स राजा। मैं ये क्रीम लेवल बता रहा हूं, एक सुपरफिशियल लेवल, ताकि आप लिस्ट डाउन कर पाए राजा कौन से राजा थे और किस डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। वत्स राजा ने ना पाला किंग थे, गोपाल के बाद आए थे धर्मपाल, तो इन्होंने धर्मपाल पे हमला किया और धर्मपाल को हरा दिया। धर्मपाल को हराने के बाद ये उस विक्ट्री का फायदा उठा पाते, इसको बर्दाश्त नहीं कर पाए राष्ट्रकूटा किंग ध्रुवा, और उन्होंने वत्स राजा पे हमला कर दिया और वत्स राजा को हरा दिया। इसका फायदा धर्मपाल ने हरा उठाया और धर्मपाल ने अल्टीमेटली कन्नौज पे हमला करके इंद्र योद्धा को हराया और चक्र योद्धा को कन्नौज पे बिठा दिया। वत्स राजा के बाद अगले राजा बने नागाभट्टा वन, नागाभट्टा टू। इन्होंने सुल्तान वेगा, ये कैलिफ अल महमूद के अंडर थे, सुल्तान वेगा, इनको हराया था। इनके इन्होंने चक्र योद्धा को भी एस्टेब्लिश किया, इंद्र योद्धा को हराया। इन्होंने इंद्र योद्धा को हरा के चक्र योद्धा को वापस थ्रोन पे बिठाया था। ये बड़े स्ट्रॉन्ग रूलर थे। इन्होंने धर्मपाल से लड़ाई की, उसको हराया। इन्होंने गोविंदा थर्ड थे राष्ट्रकूटा किंग, उनसे लड़ाई की, उनको भी हराया। फिर अगले राजा आए रामाभद्रा, जिनको देवापाल से लड़ना पड़ा था। रामाभद्रा के बाद अगले पावरफुल राजा बने भोज। राजा भोज बहुत पावरफुल थे, उन्होंने काफी एस्टेब्लिशमेंट्स की। कृष्णा सेकंड जो थे राष्ट्रकूटा किंग, इनको भी हराया था। इनके बाद महेंद्रपाल वन बने और फिर कन्नौज की जो इंपॉर्टेंस है कम हो गई। तो मैं मेन राजाओं का नाम लिस्ट कर देता हूं। नागाभट्टा वन, वत्स राजा, नागाभट्टा टू, रामाभद्रा, भोजा वन, महेंद्रपाल वन।
पालास में आपको तीन बड़े राजाओं का नाम मिलता है, गोपाला, धर्मपाला और देवापाला। राष्ट्रकूटास के अंदर आपको नाम जो मिलते हैं उसमें दंती वर्गा या दंती दुर्गा पहले राजा थे, फिर कृष्णा वन आए, फिर ध्रुवा आए, फिर गोविंदा थर्ड आए, फिर अमोघा वर्षा वन आए, फिर कृष्णा टू आए, उसके बाद सक्सेसर में Indra two, Indra three, Krishna three, ये वीक रूलर्स लास्ट तक रहे 939 एडी तक ये एस्टेब्लिशमेंट हुई। इन नामों के ऊपर पॉलिटिकल हिस्ट्री ज़्यादा है तो पहले पॉलिटिकल हिस्ट्री को कवर करते हैं कि किसने किसको हराया, किससे लड़ाई की। इस मैप में सारा आइडिया दिया हुआ है। अगर आपको इस मैप में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम, अगर आपको रीड करने में प्रॉब्लम आएगी, डाटा में समझने में प्रॉब्लम आएगी, तो आप इस मैप को साथ ही रखिएगा, तो आप इससे बड़ी इजीली समझ पाएंगे कि ये कौन सा राजा किससे लड़ा। नागाभट्टा वन जो थे ना, रियल फाउंडर थे इस डायनेस्टी के, फेम को उन्होंने एस्टेब्लिश किया। इन्होंने मुस्लिम फोर्सेज जो है अरब की उनको हराया। वत्स राजा इनके बाद अगले राजा बने 775 एडी से 800 एडी में। एग्रेसिव पॉलिसी की वजह से इनका कंफ्लिक्ट हुआ पाला किंग्स जो थे बंगाल के। वत्स राजा ने पाला किंग धर्मपाल को हराया, बट अनफॉर्चुनेटली मैंने आपको बताया ये अपनी विक्ट्री का फायदा उठा पाता, उससे पहले राष्ट्रकूटा किंग ध्रुवा ने इन पे हमला कर दिया और इन्हें हरा दिया। इसके बाद अगले राजा बने नागाभट्टा टू। ये वत्स राजा के बेटे थे, काफी लोगों के साथ इन्होंने अलायंसेस किया, आंध्र के साथ, विदर्भ के साथ, कलिंग के साथ। एक्सटेंसिव प्रिपरेशंस की, अपने राइवल से लड़ाई की, इन्होंने चक्र योद्धा को हराया, कन्नौज को कैप्चर किया दोबारा, इन्होंने धर्मपाल को डिफीट किया, इन्होंने राष्ट्रकूटा किंग गोविंदा थर्ड से लड़ाई की। सुल्तान वेगा को इन्होंने हराया जो कैलिफ अल महमूद के अंदर गवर्नर थे सिंध के, उनको तक हरा दिया इसने। नागाभट्टा के बाद अगले राजा बने रामाभद्रा, जिन्होंने तीन ईयर तक रेन किया और प्रतिहारास ने सबसे ज्यादा इनके टाइम पर सफर किया due to the aggressive policy of Pala king Devapala. जो रामाभद्रा है उनके बेटे बने अगले सक्सेसर भोजावन, और जो भी फॉलिंग फॉर्चून्स थे, जो एक इनका स्ट्रक्चर घट रहा था, उसको वापस इन्होंने रिस्टोर किया, उसको वापस एस्टेब्लिश किया। राष्ट्रकूटा किंग कृष्णा टू जो हैं, इनकी लाइफ और डेथ स्ट्रगल रही थी ईस्टर्न चलुक्यास के साथ। भोजावन ने इसको हराया कृष्णा टू को, और इनसे मालवा और गुजरात का एरिया भी जीत लिया था। इसने अपनी सॉवरेनिटी काफी बड़े एरिया में एस्टेब्लिश की, पंजाब, अवध और कुछ और एरियाज भी आते हैं इसमें। इसका नाम काफी कहानियों में आता है, मैंने आपको बताया काफी लीजेंड्स में आता है, कहीं राजा भोज, कहीं गंगू तेली, आपने ये स्टोरी सुनी होगी बहुत सारी। ये विष्णु के डिवोटी थे, अधिवराहा इन्हें कहा गया है, इन्हें मिहिर या प्रभासा भी कहा गया है। इनके बाद इनके बेटे महेंद्रपाल वन अगले राजा बने, जिन्हें महेंद्र योद्धा या निर्भय नरेंद्रा भी कहा गया है। एडी 885 में ये बने थे। एम्पायर को इन्होंने और एक्सटेंड किया।
इनके गुरु रहे हुए हैं राज्यशेखरा, बड़ा रिस्पेक्ट से इनका नाम लिया जाता है, बड़े अच्छे इन्होंने लिटरेचर लिटरेरी वर्क लिखे हैं। कुपारा मांजरी, बाला रामायणा, बाला भारता, काव्य मीमांसा, भवाना खोजा, हरा विलासा, ये काव्य है राज्यशेखरा के। ये क्वेश्चन बड़ी बार आया हुआ है कि राज्यशेखरा किसकी कोर्ट के मेंबर थे, that was Mahendra Pal one. ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है जी। प्रतिहारास ने नॉर्दर्न इंडिया को 200 साल तक डोमिनेट किया। अल मसूदी एक नेटिव थे बगदाद के, 915 916 एडी में इंडिया आए, तो उन्होंने बताया था कि बहुत पावरफुल राष्ट्र राष्ट्रकूटा एम्पायर था इंडिया में जी। इनके बाद अगले राजा बने थे इंदिरा टू, जिनके जिन राष्ट्रकूटा किंग थे इंदिरा टू, उन्होंने कन्नौज को पूरा तबाह कर दिया अराउंड 918। काफी सारा नुकसान राष्ट्रकूटास को हुआ था। अगला जो एम्पायर है वो है पालास। पालास के टाइम पे ना वेस्ट बंगाल, जब ये पालास बने उनके पहले की हालात क्या थे कि वेस्ट बंगाल को गोड़ा बोलते थे, ईस्ट बंगाल को वेंगा कहा जाता था। इंटरनल डिसऑर्डर था वहां पे, कोई पॉलिटिकल स्ट्रक्चर नहीं था, तो अल्टीमेटली इसको, इस इंटरनल डिसऑर्डर को मत्स्यायना कहा जाता है। तो अल्टीमेटली फिर मत्स्यायना का एंड किया लोगों ने, उन्होंने गोपाला जो कि एक मिनिस्टर था लास्ट किंग का, उसको अगला राजा चुना। गोपाला के बाद उसको सक्सीड किया धर्मपाल ने 780 एडी में। काफी स्ट्रॉन्ग रूलर था, हमने पढ़ा अभी गुजरात प्रतिहारास में कि इसने इंद्र योद्धा को हराया, इसने चक्र योद्धा को कन्नौज का राजा बनाया, इसने कंसोलिडेट नहीं कर पाया ये अपना एम्पायर। राष्ट्रकूटा किंग थे ध्रुवा, वो इसकी डोमिनेंस को देख नहीं पाए तो इन्हें अपरूट कर दिया एक बैटल में। धर्मपाल को सक्सीड किया इसके बेटे देवापाल ने, जो काफी माइटी पाला किंग थे। इन्होंने प्रग ज्योतिषपुर असम पे हमला किया, उसे जीता है। इन्होंने उत्कला उड़ीसा को जीता है। बिहार, बंगाल, उड़ीसा और असम इनकी टेरिटरी के हिस्से थे। इनके टाइम पर बुद्धिस्ट मोनास्ट्री थी जो विक्रमशिला की, वो बहुत बड़ा एजुकेशन का सेंटर था। और पालास के टाइम पे नालंदा यूनिवर्सिटी का नाम तो वर्ल्ड फेमस था, ये वहीं से फेमस हुआ। आप इस डायनेस्टी की ताकत इसी से समझ सकते हैं कि Swarnadvipa, that is Malaya peninsula, Java, Sumatra, वहां के जो राजा थे महाराजा बालापुत्रा देवा, उन्होंने नालंदा में एक मोनास्ट्री बिल्ड करने के लिए पालास को रिक्वेस्ट की थी कि वो इन्हें पांच गांव जो हैं वो एज ए डोनेशन दे दें ताकि ये वहां पे मोनास्ट्री बिल्ड कर पाए। तीसरे राष्ट्रकूटास आते हैं। पालास जब नॉर्दर्न इंडिया पे रूल कर, ईस्टर्न इंडिया पे रूल कर रहे थे, प्रतिहारास नॉर्दर्न इंडिया पे, तो दक्कन को रूल कर रहे थे राष्ट्रकूटास। राष्ट्रकूटास के जो राजे थे ना, ये early basically they were officials in the Chalukyas of Badami. जो चालुक्यास ऑफ बदामी किंगडम थी उसमें ये ऑफिशियल्स हुआ करते थे। दंती वर्मन या दंती दुर्गा, ये इस डायनेस्टी का फाउंडर है और इसकी कैपिटल जो थी ना वो महाराष्ट्र में मलखाड़, मैखेत या मलखाड़ जो शोलापुर में है वहां पे थी।
दंतीवर्मन को इसके अंकल कृष्णा वन ने सक्सीड किया एडी 758 में और उन्होंने एम्पायर को महाराष्ट्र से कर्नाटका तक एक्सटेंड किया। ध्रुवा के आने के बाद तो नया एरा ही आ गया राष्ट्रकूटास में। इसने चलुक्यन किंग्स जो थे वेंगी के उनको हराया, मैसूर के राजे थे गंगास उनको हराया और पालवास के साथ STRUGGLE को ओपन किया। इसने प्रतिहारा किंग वत्स राजा को हराया, पाला किंग धर्मपाल को हराया। काफी बड़ा एक्सटेंसिव प्रिपरेशंस की। ध्रुवा के बाद अगले राजा बने गोविंदा थर्ड, 693 से 813 एडी तक रहे और इन्होंने पाला किंग धर्मपाल के साथ और चक्र योद्धा के साथ जो कन्नौज के राजा थे उनसे लड़ाई की। इसने गंगा, चीरास, पांड्यास और पालवास का जो घमंड है उसको भी तोड़ा था। गोविंदा थर्ड को सक्सीड किया इनके बेटे अमोघा वर्षा वन ने। 60 इयर्स रूल किया इसने, बट हम ज्यादातर जो जानते हैं वो इसकी रिलीजियस वर्क्स या लिटरेरी वर्क्स के बारे में जानते हैं। इसने खुद एक काव्य लिखा है कविराज मार्गा, यह कन्नड़ का अर्लीस्ट पोएटिक वर्क है जी। अमोघा वर्षा को सक्सीड किया दो राष्ट्रकूटा किंग्स ने, इंदिरा थर्ड ने और कृष्णा थर्ड ने। ये वीक रूलर्स आस्ता आस्ता वीक होते गए और एम्पायर की जो ताकत है वो आस्ता आस्ता घटती चली गई। इंदिरा थर्ड ने डिफीट किया प्रतिहारा किंग महेंद्र महिपाल वन को और उसकी कैपिटल कन्नौज को बिल्कुल तबाह कर दिया था। Krishna third last of the list में है ब्रिलियंट रूलर्स के, और इनकी फिर STRUGGLE रही जो कि, अ, परमाराज ऑफ मालवा और ईस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी से रही। इन्होंने एक कंपेन लॉन्च की थी चोला रूलर तंजोर के जो थे उनके अगेंस्ट, और इनकी आर्मीज जो है ना रामेश्वरम तक पहुँच गई थी। फिर रामेश्वरम में इन्होंने विक्ट्री का जो टावर है, एक टेंपल वहाँ पे एस्टेब्लिश किया था, एक टावर एस्टेब्लिश किया था। इन तीनों की लड़ाई को हम TRIPARTITE STRUGGLE बोलते हैं। और एट सेंचुरी के एंड आते आते तक ये जो हमें पता है कि there were three powers in India, Gurjara Pratiharas north में, पालाज ईस्ट में और राष्ट्रकूटास दक्कन में। इस TRIPARTITE STRUGGLE ने जो है ये सुप्रीमेसी के लिए हुई और अल्टीमेटली टेंथ सेंचुरी के एडी तक आते आते ये तीनों एम्पायर डिक्लाइन हो गए थे। कोई भी Ancient India की बुक यहाँ पे क्लोज करती है, कोई भी मेडिवल इंडिया की बुक ये टॉपिक डिस्कस करने के बाद ही नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करती है। This is the last chapter of the ancient India, this is the first chapter of the medieval India. अच्छा, हिस्ट्री करते टाइम एक चीज और याद रखें, हमें कामारूपा असम की हिस्ट्री कर लेनी चाहिए। असम जो है इसे कामारूपा या प्रगज्योतिषपुर कहते थे। ये रीजन जो है सिंगल डायनेस्टी ने रूल किया है महाभारत से लेके middle middle of the seven century AD तक। सोर्स जो है इस हिस्ट्री के वो दुबी और निबंधपुर की कॉपर प्लेट्स हैं, भास्कर वर्मन राजा थे उनकी। इस डायनेस्टी ने क्लेम किया है कि ये असुरा नारका है, ये डिसेंडेंट है असुरा नारका के, जो पुराना के हिसाब से धरती और विष्णु भगवान की बेटी हैं, बेटे हैं। इस डायनेस्टी को, को इसीलिए भूमिया भी कहा जाता है। नारका का एक बेटा था भागादत्ता, जिसने महाभारत में पार्टिसिपेट किया है। किंग भागादत्ता और इसके सक्सेसर ने 3000 साल तक जो है इस एरिया को रूल किया। और फिर एक राजा आए थे पुष्यावर्मन, पुष्यावर्मन जो है ये नाम हमने पहले ही पढ़ा, ये कंटेम्प्रेरी थे हर्षवर्धन के। वेरियस सोर्सेज के हिसाब से हमें पता चलता है ऑलमोस्ट तेरह राजाओं के बारे में, डिटेल इतनी ही अवेलेबल है। लास्ट किंग जो मैंने बता दिया भास्कर वर्मन थे, ये हर्षवर्धन के कंटेम्प्रेरी हुए थे। इस पीरियड में हमें सोशो इकोनॉमिक लेवल पे, बुक्स के लेवल पे, जैन टेक्स्ट के लेवल पे बहुत ग्रोथ मिली है। सोसाइटी और कल्चर जो है वो काफी ग्रो हुआ इस पीरियड में। संस्कृत मेन लैंग्वेज रही, पाली और प्राकृत जो है बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर में यूज हुई। ये रामाचरिता बुक थी सद्याकारा नंदी की, ये पाला किंग जो है महिपाल की लाइफ के ऊपर लिखी गई है और ये रामा की लाइफ और रामापाला की लाइफ दोनों को डिस्कस करती है। शिवा और पार्वती की जो मैरिज है, राखी और रुक्म, कृष्णा और रुक्मणी की मैरिज जो है उस पर पार्वती रुक्मण्या बुक लिखी गई, ये विद्या महादेवा ने लिखी थी, कोर्ट पोइट थे चालुक्यन किंग सोमादेवा के, उन्होंने लिखी थी। Large number of Jain text लिखे गए इस पीरियड में। आदिनाथ चरिता वर्धमाना ने लिखी, शांतिनाथ चरिता देवाचंद्रा ने लिखी, पृथ्वी चंद्रा चरिता शांति सूरी ने लिखी, करपाला चरिता नमीनाथ चरिता हेमाचंद्रा ने लिखी, सुखमाला चरिता श्रीहरा ने लिखी, नमीनाथ चरिता हरिभद्रा ने लिखी। ये जैन टेक्स्ट हैं सारे। राज तिरंगनी इस पीरियड में लिखी गई, ये कलहाना ने लिखी है। This the history of the Kashmir. बहुत बार कश्मीर के ऊपर जे एंड के के लेवल में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो हिस्ट्री ऑफ कश्मीर जो है ये राज तरंगनी है, कलहाना ने लिखी। राजेंद्र कर्णपुरा शंभू ने लिखी है, इयोलॉजी है। हर्षा ऑफ कश्मीर जो है उनके ऊपर एक इयोलॉजी लिखी गई है। कुछ और काव्य लिखे गए, पृथ्वीराज्य विजया जंका ने लिखी, देवाश्रया महाकाव्य हेमाचंद्रा ने लिखा, कीर्ति कौमुदी ये सोमा सोमेश्वरा ने लिखा, विक्रमा ना, आ, नाका देवाचरिता बलहाना ने लिखी, नवाशंकरा चरिता पद्मा गुप्ता ने लिखी, काव्य मीमांसा ये राज्यशेखरा ने लिखा, दशारूपा धनंजय ने लिखी, सरस्वती कंथा भराना भोजा ने लिखा, कवि अंशुआंसाना ये हेमाचंद्रा ने लिखा, कवि कंथा भराना ये कृष्णा कृष्णेंद्रा ने लिखा। ये बहुत सारे काव्य जो हैं और कुछ और बुक्स के नाम भी ये डिटेल में दिए हुए हैं, तो ये सारे लिखे गए। ये टेक्स्ट के हिसाब से, ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, तो इनको एक बार गो थ्रू करके, मेरा मानना है कि दो तीन बार लिखेंगे तभी याद होगा। दो तीन बार लिखें इनको नामों को और राइटर्स और इनकी बुक्स का डिटेल कवर करें। क्लोज करने से पहले, this is the end of the ancient India, तो thanks to all of you for listening to all these lectures. खत्म करने से पहले, every morning we are born again, what we do today is what matters the most. हर दिन पिछला भूल जाइए, अगले की तैयारी करिए। हर दिन नया दिन है, नई कोशिश, नया वर्कआउट, नई प्लानिंग।
Thank you, it's nice interacting to you. ये टोटल 11 लेक्चर्स में डिवाइड किया गया है। आप इसको स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं अपने पास, ताकि इसको रिवाइज किया जा सके और ये कंटेंट आपके पास सेफ रहे। Thank you.